हेलो फ्रेंड्स, welcome. मैं सिद्धांत स्वागत करता हूं आपका paper hacker channel में। और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं जो हमारा चैप्टर है the world is too much with us, जिसके राइटर हैं विलियम वर्ड्सवर्थ। इसका दूसरा स्टेंजा, ठीक है। तो जैसा कि मैं आपको बता चुका हूं, विलियम वर्ड्सवर्थ जो नेचर लवर थे, ठीक है, वो मनुष्य को कह रहे हैं कि आप जो है प्रकृति की ओर वापस लौटे, प्रकृति के सौंदर्य को देखें। आप भौतिक चीज़ों में ही लगे हुए हैं, वहीं खोए हुए हैं, सिर्फ पैसा कमाने में और उड़ाने में ही लगे हुए हैं। प्रकृति की चीज़ों को भी जानिए, प्रकृति के बारे में भी जानिए, प्रकृति की सुंदरता को देखिए, ठीक है। तो उसी को अप्रोच करते हुए दूसरा स्टेंजा है, फर्स्ट वाले स्टेंजा को, ठीक है। तो दूसरा स्टेंजा पढ़ना शुरू करते हैं। This sea that wears her bosom to the moon. यह जो समुद्र है, पोएट कह रहा है इस स्टेंजा में कि यह जो समुद्र है जो अपना सीना ताने, समुद्र जो है अपना सीना ताने चंद्रमा के सामने खड़ा है। किसके सामने खड़ा है? चंद्रमा के सामने खड़ा है। The winds that will be howling at all hours, ठीक है। और जो हवाएं हैं वो पूरे समय, ऑल आवर्स पूरे समय, हॉलिंग मीन्स गरजती रहती हैं। And are up gathered now like sleeping flowers, और कभी-कभी ऐसे बंद हो जाती हैं कि जो फूल हैं वो भी नहीं हिलते हैं, जैसे वो सो गए हों, ठीक है। For this for everything we are out of tune, इसके लिए और इन सब के लिए we are out of tune, हमारी जो आवाज़ है वो निकलती ही नहीं है। तो रेफरेंस पढ़ते हैं। Wordsworth is the greatest priest of nature. जो वर्ड्सवर्थ हैं वो महान पुजारी थे, महानतम पुजारी थे ऑफ नेचर, प्रकृति के। English poetry and the credit of establishing romantic poetry goes to him. English poetry जो है और जो रोमांटिक है पोइट्री, उसको स्थापित करने का जो श्रेय है वो किसको जाता है? इन्हीं को जाता है।
He was so great a worshipper of nature, वह बहुत ही बड़े वर्शिपर थे, पुजारी थे, किसके? नेचर के। ओनली बिकॉज, क्योंकि he was tired of ugliness and materialism in the society around him, क्योंकि वो थक गए थे। क्या हुआ? क्योंकि वो थक गए थे अगलीनेस, अगलीनेस मीन्स क्रूपता से, एंड मैटेरियलिज्म, और जो भौतिकता थी, इन द सोसाइटी, समाज की, समाज में, अराउंड हिम, उनके आसपास। ही बिलीव्स दैट, उनका विश्वास था कि it is only in nature, यह केवल प्रकृति ही है, where man can get complete peace, जहां पर जो कोई भी व्यक्ति है, कोई भी पुरुष है, वो कंप्लीट पीस, पूर्ण रूप से शांति प्राप्त कर सकता है। Away from the mundane realities of the world. Mundane means होता है सांसारिक, सांसारिक चीजों से, सांसारिक जो सत्य है उससे दुनिया के दूर रह के, दुनिया से दूर रहकर। These lines have been extracted from one of his most famous nature poems. ये जो लाइंस हैं वो ली गई हैं किससे? One of his most famous nature poems, उनकी बहुत सी, बहुत ज़्यादा सुप्रसिद्ध पोएम्स में से एक, the world is too much with us, जो दुनिया है वो हमसे क्या हो चुकी है, थक चुकी है। ही लैमेंट्स दैट, वह दुख व्यक्त करता है कि we are so deeply engrossed in worldly affairs in earning, हम जो है बहुत ही गहराई से, बहुत ही ज़्यादा इनग्रॉस्ड घुस चुके हैं इन वर्ल्डली अफेयर्स, जो सांसारिक चीज़ें हैं, सांसारिक वस्तुएं हैं उनमें, इन अर्निंग एंड स्पेंडिंग, उनको कमाने में और खर्च करने में, दैट कि वी हैव कंप्लीटली फॉरगेटन, हम यह पूर्ण रूप से भूल चुके हैं कि the charm and beauty of nature which is certainly unfortunate.
जो चार्म है, जो खूबसूरती है नेचर की, विच इज सर्टेनली अनफॉर्चुनेट, जो बहुत ही बदकिस्मती से दूर हो गई है हमसे। ठीक है, explanation. In these lines Wordsworth has portrayed some of the most beautiful scenes of nature. इन लाइनों में दर्शाया है वर्ड्सवर्थ ने some of the most beautiful scenes of nature, जो दुनिया के यानी कि प्रकृति के कुछ बहुत ही खूबसूरत सीन्स हैं उनको। एट नाइट, रात में, रात्रि में, the beauty of the sea, जो समुद्र की खूबसूरती है, व्हेन, जब, the moon rays fall on the surface of water, जब चंद्रमा की जो किरणें हैं वो गिरती हैं पानी की सतह पर, and make it brightly shining, और इसे और चमकीला बना देती हैं, is one of the most beautiful scenes, यह बहुत ही सुंदर सीन्स में से एक है, लुभावने दृश्यों में से एक है। The winds are also very pleasing, जो हवाएँ हैं वो भी बहुत ज़्यादा सुहावनी हैं, लुभावनी हैं, एंड स्वीट, और मीठी हैं। They blow all the time, वह पूरे समय बहती रहती हैं, and make sweet musical sound, और एक बहुत ही मीठा सा म्यूजिकल साउंड, जो संगीत का एक साउंड है वो निकालती हैं। बट समटाइम्स, लेकिन कुछ समय पर, they suddenly stop to such that, stop so much that even the movement, और कुछ समय के लिए सडनली अचानक स्टॉप रुक जाती हैं, सो मच बहुत ज़्यादा, दैट इवन द मूवमेंट, जिस कारण से even the movement of the leaves, यानी कि पत्तों का और जो फूलों का जो मूवमेंट है वो भी नहीं हो पाता, पत्ते या पत्तियां भी, फूल पत्ते और पत्तियां भी नहीं हिल पाती। ठीक है। It seems as if they are sleeping, ऐसा लगता है, ऐसा प्रतीत होता है कि ये सो रही हैं। This sudden change in the wind, यह अचानक से आया परिवर्तन इन द विंड, हवा में, is one of the most attractive aspects of nature beauty, यह one of the most attractive aspects of nature beauty, यह स-, जो नेचर ब्यूटी है उसके मोस्ट अट्रैक्टिव लुभावने तत्वों में से एक है। बट लेकिन द पोएट रिग्रेट्स, लेकिन पोएट को यह दुख है कि We have lost all the sense of enjoying the nature beauty. हम लोग जो हैं वो इस सेंस को, इस भावना को खो चुके हैं। किस भावना को? Of enjoying the nature beauty. Nature की, प्रकृति की जो सुंदरता है उसका आनंद लेने में हम इसको कहीं खो चुके हैं, इस सेंस को हम खो चुके हैं, इस भाव को। बिकॉज, क्योंकि we find no attraction in them, क्योंकि हम इनमें अट्रैक्शन तब तक नहीं पा सकते हैं जब तक we are lost in our materialistic activities, जब तक हम अपने भौतिक संसार वाली वस्तुओं के आदान प्रदान में लगे रहेंगे, खोए रहेंगे। This has made us incapable of enjoyment of nature beauty. इसने हमारे लिए, किसने? इस भौतिकवादी ने, इस भौतिकता ने, ये जो भौतिकवादी संसार है इसने हमारे लिए इनकैपेबल, अयोग्य बना दिया है of the enjoyment of nature beauty, इस प्रकृति की सुंदरता का एंजॉयमेंट लेने के लिए। The lines reveal Wordsworth power of painting nature scenes. जो लाइंस हैं वो ये रिवील कर, रिवील करती हैं, बताती हैं वर्ड्सवर्थ पावर, दिखाती हैं किसकी, वर्ड्सवर्थ की पावर, शक्ति को ऑफ पेंटिंग नेचर सीन्स, जो उन्होंने नेचर सीन्स क्रिएट किए हैं, निर्माण किया है उनका। Graphically and establish the fact, और ग्राफिकली किया है ग्राफ में, और एस्टेब्लिश, एस्टेब्लिश किया है द फैक्ट, और बताया है इस फैक्ट को that he was essentially the poet of the peaceful aspects of nature, कि वो किस तरह के पोएट हैं, पीसफुल एस्पेक्ट्स ऑफ नेचर, जो पीसफुल एस्पेक्ट बताते हैं, शांतिपूर्ण तत्वों को बताते हैं नेचर के, प्रकृति के। ठीक है, तो ये हमारे दो स्टैंजा थे इंपॉर्टेंट, ये मैंने आपको करवा दिए हैं इस चैप्टर के। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट चैप्टर के साथ। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अपने साथियों तक इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। ठीक है, थैंक यू।